आज दोबारा से देखेंगे किसमें कितना है दम, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक और एक्सरसाइज देने वाला हूं और इस एक्सरसाइज में आप लोगों को if else statements को इस्तेमाल करना है। आप लोग को खुद से मालूम चलेगा कि एग्जैक्टली if else statements का प्रैक्टिकल यूज़ क्या है। हम लोग एक टाइम मॉड्यूल का इस्तेमाल करेंगे। चलते हैं आप कंप्यूटर स्क्रीन में यार, जल्दी से मैं आपको दिखाता हूँ ये एक्सरसाइज क्या है। सो यार मैं आ चुका हूँ अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर, जैसे कि आप लोग देख सकते हो, और इस एक्सरसाइज का नाम है Good Morning Sir. यस, आपने सही सुना। हमें क्या करना है, एक Python प्रोग्राम बनाना है जो कि ग्रीट करेगा यूजर को with good morning, good afternoon या good evening, depending upon the time. अब हम लोग इसमें इस्तेमाल करने वाले हैं टाइम मॉड्यूल का, ठीक है। मैंने आप लोग को एक लिंक दिया हुआ है, आप लोगों ने करना क्या है, देखो बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। और यार आप में से कई लोगों को लगेगा कि ये चीटिंग है, आ, मैं क्योंकि अभी जो आप लोग को बताने वाला हूँ वो एक बहुत बड़ी हिंट होगी, तो मैं चाहूँगा कि यार आप इसके बिना करो, ठीक है। देखो मैंने एक हिंट दे रखी है यहाँ पर, मैं तो कहूँगा इस प्रोग्राम को भी मत देखना, ठीक है, मत देखना इस प्रोग्राम को भी। देखो अपने आप को चुनौती दिया करो, अपने आप को चैलेंज दो कि यार मुझे इस प्रोग्राम को नहीं देखना है, ठीक है। आपने ये नहीं करना है कि यार मुझे जो है पहले एक्सरसाइज को सॉल्व करके पोस्ट कर देना सॉल्यूशन, नहीं, आपको अपनी नज़र में भी उठना है यार, अपनी नज़र में भी उठना है, अपनी नज़र में भी आपको ऐसा बनना है कि यार मैंने सॉल्व करी एक्सरसाइज, मैंने सॉल्व करा सब कुछ और मुझ में अब कॉन्फिडेंस है, तो वो वाली फीलिंग आप लोग को चाहिए, इसलिए मत देखना प्रोग्राम को। क्वेश्चन है सिर्फ एक प्रोग्राम लिखना है आपको टाइम के हिसाब से, good morning, good afternoon, good evening लिखो अब, ठीक है। यहीं पर वीडियो को पॉज करो और लिखो, ठीक है। और उसके बाद जो मैं बोल रहा हूँ वो देखना। एक बार आपकी Repl पोस्ट हो जाती है उसके बाद सुनना मैंने आगे क्या बोला। अब वो लोग जो कि थोड़ी सी प्रॉब्लम में हैं और उन्हें लग रहा है कि यार हमें मॉड्यूल नहीं आता, हमें कुछ मालूम नहीं पिप के बारे में, तो अब उन लोगों के लिए जिनको बिल्कुल भी आ, पता नहीं चला कि क्या है ये, उनको हिंट चाहिए या उनको प्रॉब्लम हो रही है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने में, तो उनके लिए मैं बताता हूँ। आप ये सैम्पल प्रोग्राम चलाओ, ठीक है। और टाइम मॉड्यूल जो है वो बिल्ट इन है, तो हमें पिप की ज़रूरत नहीं है। इस सैम्पल प्रोग्राम को चलाओ, ठीक है। हमने टाइम मॉड्यूल इंपोर्ट किया और हमने अलग अलग तरह से टाइम स्टैम्प्स को प्रिंट किया। S T R F time एक फंक्शन है जो कि हमें आवर और मिनट देता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, अगर आप इस प्रोग्राम को Replit में चला रहे हो ना, तो शायद आप यूएस टाइम जोन में रहोगे, क्योंकि ये जो आपकी रैपल्स हैं ये यूएस में रन हो रही हैं, ठीक है। ये बात का ध्यान रखना। अगर आप अपने लोकल कंप्यूटर में चला रहे हो तो ये आपको आपके लोकल कंप्यूटर के हिसाब से देगा सारी चीज़ें, जो भी आपको टाइम वगैरह देखने को मिलेगा, good morning, good afternoon, good evening, ये आपके लोकल टाइम के हिसाब से मिलेगा, ठीक है। अगर आप अपनी लोकल कंप्यूटर में चला रहे हो इसी चीज़ को, मैं आप लोगों को एग्जांपल दिखा देता हूँ इस चीज़ का। अगर मैं यहाँ पर Python लिखूँ या फिर सॉरी Python थ्री, क्योंकि मैं मैक में हूँ, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर Python थ्री लिखूँ और इस प्रोग्राम को रन करूँ, या फिर अगर मैं यार यहाँ वी एस कोड में भी आ जाऊँ और यहाँ पर मैं कंट्रोल एन करके कंट्रोल एस करके इसको मेन डॉट पी वाई के नाम से इसको मैं सेव कर लूँ और मैं इसको पेस्ट करूँ यहाँ से कॉपी करके, तो आप लोग सिंपली देखना, मैं कोड रनर एक्सटेंशन का इस्तेमाल कर रहा हूँ यहाँ पर, और मुझे यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, इसको थोड़ा सा ठीक करना पड़ेगा क्योंकि ये कह रहा है नो कमांड फाउंड Python. तो इसको ठीक करने का तरीका मैं बताता हूँ क्या है। आप लोग सेटिंग्स में जाओ और यहाँ पर आपको कोड रनर कोड रनर और यहाँ पर कोड रनर के अंदर एडिट सेटिंग्स डॉट जेसन। तो यहाँ पर जहाँ Python लिखा होगा ना, मैं उसको Python थ्री कर दूंगा। देखता हूँ कहाँ लिखा है Python, Python माइनस यू लिखा है ना, Python थ्री माइनस यू कर दूंगा इसको। And this should do the trick. मैं इसको अब रन करूँगा तो देखो यहाँ पर ये आ गया। अभी ये मेरा लोकल टाइम दे रहा है ग्यारह चौंतीस, ठीक है। तो ये मेरा लोकल टाइम दे रहा है। अब क्या कर रहा हूँ मैं यहाँ पर, आवर, मिनट और सेकेंड्स इनको प्रिंट कर रहा हूँ इस फॉर्मेट में कि परसेंटेज एच की जगह पर आवर आएगा, परसेंटेज एम की जगह पर मिनट आएगा, परसेंटेज एस की जगह पर सेकेंड आएगा। ये सिर्फ आवर देगा मुझे, ये सिर्फ मिनट देगा। ऑब्वियसली मैं S T R F time का यूज़ कर रहा हूँ, और ये मुझे सेकंड देगा, ठीक है। आई होप कि ये चीज़ आप लोग को समझ में आ गई कि मिनट, आवर, सेटिंग, सेकेंड्स हमें किस तरह से मिलेंगे, ठीक है। और अगर आपको और जानना है तो कंट्रोल क्लिक करो इस वाले लिंक पर और आप लोग को और पता चलेगा इसके बारे में। बहुत ही सिंपल सी चीज़ है यार, ज़्यादा कोई बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है। अब एक सबसे बड़ी हिंट देने जा रहा हूँ, इसके बाद तो यार कोई भी सॉल्व कर देगा इसको, बच्चा बच्चा सॉल्व कर देगा। अगर आप सुनना चाहते हो, अगर आप बिल्कुल स्टक हो तभी सुनना, ठीक है, वरना आप लोग Repl पोस्ट कर दो फिर तो सुनना ही है, फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है सुनने में। वो सबसे बड़ी हिंट है, मैं बोलने जा रहा हूँ कि आप इंट का इस्तेमाल करो, क्योंकि ये आपका इंटीजर नहीं होगा। अगर आप ग्रेटर देन लेस देन कुछ ऐसा जुगाड़ बिठा रहे हो तो ग्रेटर देन लेस देन जो है आप लोग को स्ट्रिंग के साथ देखने को नहीं मिलेगा, आप नहीं कर पाओगे, ठीक है। प्रॉब्लमेटिक होगी थोड़ी सी चीज़ें, इसलिए आपको इसको इंटीजर में कन्वर्ट करना होगा। तो आपको इसको कुछ इस तरह से करना होगा, इंट ऑफ, ठीक है। ये एक बहुत बड़ी हिंट थी, ठीक है, बहुत ही बड़ी हिंट थी, क्योंकि ये कैच था पूरे क्वेश्चन का। आप देखो यहाँ पर मैंने इंट कर दिया इसको, तो अब ये मुझे इंटीजर में दिखा रहा है, बट मैं इसको कंट्रोल जेड कर दूंगा ताकि आप लोग डिस्टर्ब ना हो। और अगर आप लोगों ने अभी तक ये Playlist एक्सेस नहीं करी है तो उसको एक्सेस ज़रूर करना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.